तो इस वक्त हम मौजूद है शाहजहाँपुर बॉर्डर पर, जो जयपुर से 150 किलोमीटर दूर है और दिल्ली से 100 किलोमीटर पहले है। हमारे साथ किसान भाई मौजूद है, हम उनसे पूछेंगे कि वो यहाँ पर पिछले 25 दिनों से डटे हुए हैं, आखिर उनको क्या उम्मीद है और क्या लग रहा है। बताएं जी, सबसे पहले आप अपना पूरा नाम और परिचय बताएं।
मैं डॉक्टर ओम प्रकाश धनखड़ और हरियाणा के धनखड़ खाप का प्रधान, सर खाप पंचायत का कोऑर्डिनेटर।
बाबूजी, 15-25 दिनों से यहाँ डटे हुए हो, क्या लग रहा है आप?
जो ये काले कानून इस देश को जो बेचने को गिरवी रखने की जो ये चाल है इसकी बीजेपी की, और ये असलियत में तो इन किसानों की किसानी खत्म ख़त्म करने की जो है ना एक वो इनकी प्लानिंग है और बहुत पुरानी है। जो गोलवलकर थे इनके आरएसएस के सेकंड संस्थापक, उन्होंने अपनी किताब में लिखा है कि अगर लंबे समय तक राज करना है तो पिचानवे परसेंट खेती को देश से समाप्त कर दो। उसके बाद में जो इनके उपाध्यक्ष आए अरविंद पनगड़िया, उन्होंने भी ये रिपोर्ट दी कि अगर किसानों की कृषि भूमि को बलात् मतलब धमकाने से अधिग्रहित नहीं किया गया तो उद्योगों व बुनियादी ढांचा क्षेत्र के विकास के लिए सस्ते मजदूर कहाँ से सुलभ होंगे। तो ये हमसे अब रक्षा चलवाना चाहते हैं और वो खिंच मेन मजदूर बनाना चाहते हैं। सिर्फ सरकार दो की है, हम दो हमारे दो, ये झूठा फेंकू इनका काम यो ही रह गया दोनों का, और इनकी चलती भी कोना। ये इनकी कमांड सारी की सारी अडानी अंबानी दोनों वे सारे के सारे उनको गिरवी रख रहा है, और आगे ये किसानी ख़त्म होगी तो वह मजदूरी के ऊपर। तो इसलिए ये हाहाकार मच रहा है कि भाई इन काले कानून को वापस लो और आगे बातचीत जब चलेगी जब पहले ये वापस हो जाएंगे।
आज से 2 दिन पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यूट्यूब या अपने जो भी सोशल मीडिया के माध्यम से देश को किसानों के लिए संबोधन दिया था, उन्होंने बताया था कि ये जो कानून है ये क्या है, उन्होंने समझाया था। तो आपको क्या लगता है, मोदी ने सही सच बताया था या झूठ बताया?
यो इतना झूठा है कि जब इसने फेरे लिए ना अपनी घरवाली के साथ, उन फेरा पे भी फिर तो नहीं निभाया, उसमें भी झूठ बोल गया, वह कितना अंडर यो कितना अंडर है। इसके ऊपर विश्वास नहीं करा जा सकता। इस देश का सबसे खतरनाक आदमी यो है।
भारत का प्रधानमंत्री बाइक बंद करके दोबारा चला।
हाँ जी। तो अब आपकी आगे की रणनीति क्या रहेगी?
आगे की रणनीति यह है कि पब्लिक से मान गए तो मान गए, और जब पब्लिक से ना माने तो जितनी गौशाला हैं, जितने ये खट्टर फट्टर ये रान्य हांडे से ना ये डंगर पशु, सबका दिल्ली की तरफ रुख कर देंगे। ये प्रशासन और ये इनके सारे उनकी तरफ जाएंगे, पशुओं की तरफ, और हमने अपनी छब्बीस जनवरी हम अपनी मनाएंगे। किसानिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद।
हमारे साथ और भी किसान मौजूद हैं, हम उनसे भी बात करेंगे।
हम उनसे भी बात करना चाहेंगे। हाँ जी, बताएं आप।
हम तो एक बात पूछते हैं, मीडिया वाले भी बार बार कह रहे हैं और सारी जो बातें चल रही हैं, हमें तो एक बड़ा शक हो रहा है कि नरेंद्र मोदी भारत का प्रधानमंत्री या पाकिस्तान का प्रधानमंत्री। चालीस किसानों ने शहादत दी है और एक संत ने आत्महत्या कर दी किसानों के दुख में। इसने अपनी दिल्ली के नीचे चालीस लोगों की जो हत्याएं हुई उसका दोषी तो नरेंद्र मोदी है। अब हमारे किसान शहीदों को, हमारे संतों को श्रद्धांजलि नहीं दी गई और उसने पाकिस्तान में नवाज शरीफ की मां के लिए आंसू बहा रहा है और गोडे रगड़ रहा है, तो ये भारत का प्रधानमंत्री है, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री है, जनता तय करे। ये जो तीनों बिल हैं, पंद्रह नवंबर दो हज़ार उन्नीस को डब्ल्यूटीओ के अंदर जो भारत सरकार को लताड़ लगाई गई, उसका सीधा डाटा है, कोई भी भाई अपनी वेबसाइट पर देख सके है कि डब्ल्यूटीओ ने कहा कि भारत में फ्री का अनाज और कृषि की एमएसपी को ख़त्म करो, मंडी व्यवस्था ख़त्म करो, कि फूड का एक बहुत बड़ा बाजार हिंदुस्तान होगा। ये सारा का सारा खेल अडानी, अंबानी और रामदेव के लिए इस प्रधानमंत्री ने एक अपने ढंग से मैनेजमेंट किया है। जो लोग हमारे घर से एक गिलास लस्सी मांग के पिया करते, अगताई शीत दूध बिलो लिया हो तो शीत गाल दे, वह दिल्ली में बैठ के हमें किसानों की बात बताते हैं। जो हमारे खेत से एक गंडा पाड़ने के लिए नाक रगड़ते थे, वो लोग अपने अंदर झांक के देखें कि दिल्ली के चारों तरफ बैठा जो किसान है, इसी तरीके से इनका एक एक बेटा भारत की सेनाओं में भर्ती होकर देश की सुरक्षा कर रहा है। लाल बहादुर शास्त्री जी का नारा उन्नीस सौ पैंसठ में दिया, जय जवान जय किसान। मेरे किसान ने बच्चे पैदा करके एक बेटा किसान बनाया और एक जवान बनाया। मेरे एक भाई की शहादत माइनस डिग्री टेम्परेचर में देश की सुरक्षा में जारी है और दूसरा बेटा माइनस डिग्री पाँच डिग्री टेम्परेचर के अंदर अपने खेत में रात को पानी दे रहा है। किसान के लिए बिजली रात को दी जाती है और ये अयासी करने वाले पूंजीपतियों के लिए लाइट दिन में दी जाती है। ये शुरू से ही हमारी सरकारें नहीं रही, जिसका आज चारों तरफ दुनिया का किसान, हिंदुस्तान का किसान जागरूक हो चुका है। और हिंदुस्तान के किसान ने एक इतिहास रचा है कि जो दिल्ली में बैठा एक ग्लोबल डीलर है, जिसने हिंदुस्तान की सारी चीज़ों को बेचने का काम किया। तिहत्तर साल के अंदर जो हमारे गरीब ने एक एक पैसा टैक्स का दे के और हिंदुस्तान का रेलवे स्टेशन, हिंदुस्तान का जो एयरपोर्ट और जो भी संस्थाएं मेरे देश की सरकारों ने बनाई थी गरीब के पैसे से, इस ग्लोबल डीलर ने वो बेचने का काम किया।
हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ किसान बचा था। इस बैठे जालिम की नज़र इस किसान की ज़मीन पर पड़ी है और ये किसान अपनी बेटी और माटी के लिए किसी हद तक गुजर जाएगा। दिल्ली में बैठे हुक्मरानों, याद रखना इस बात को कि जब जब दिल्ली का शहंशाह दिल्ली की गद्दी को छोड़ के भागा है, वो दिसंबर का महीना है। चाहे सत्रह में जवाहर सिंह ने दिल्ली को हिलाया हो या गुरु गोविंद सिंह ने अपनी शहादत देकर दिल्ली के गद्दी को हिलाया हो या मराठा शिवाजी ने दिल्ली के चौखट पे जाके हमला किया हो या बल्लभगढ़ के राजा नाहर सिंह ने दिल्ली में कत्लेआम मचाया हो, आज उन्हीं की संतान चारों तरफ दिल्ली के बैठे हैं। ये भगत सिंह, छोटू राम, राजा नाहर सिंह, जवाहर सिंह की औलाद है, ये तेग बहादुर की औलाद है, ये गुरु गोविंद सिंह के बच्चों का खून है। ये सावरकर की औलाद नहीं है जो अंग्रेजों से माफी मांग के इस देश को धोखा देने का काम किया। ये दिल्ली में बैठी सरकार पहले फिरंगियों से मिली हुई थी। आज मेरे देश का किसान चार मोर्चों में लड़ाई लड़ रहा है। एक तरफ गोदी मीडिया से लड़ रहा है, एक तरफ
मैं आपकी बात काट रहा हूँ, बात गोदी मीडिया की आ गई है तो गोदी मीडिया भी तो देश की जो मीडिया है वो आज मोदी की ही पक्ष ले रही है। इस पर आपका क्या कहना है? पता जो मीडिया है वो अपना एक सही भूमिका नहीं निभा रही है, इस पर आप क्या कहना है?
ये वही लोग हैं जिस तरह से आज़ादी से पहले कुछ लोग फिरंगियों से मिले हुए हैं, आज ये लोग बिकाऊ लोग हैं, ये संघियों से मिले हुए हैं। ये झगड़ा संघियों का और सिंहों का है। हम सिंह हैं, हम जंग में हैं और जो लोग देश के साथ गद्दारी कर रहे हैं वो लोग संघ में हैं। इनको दिल्ली छोड़नी पड़ेगी। कभी भी वीरों के सामने संघी रुक नहीं पाए। इन्होंने देश की आज़ादी में भी झंडे उठाए थे। अगर महात्मा गांधी भी इनको उस दिन गद्दार सिद्ध कर देता तो आज इनको मुंह दिखाने की जरूरत नहीं होती। आज हिंदुस्तान का बच्चा बच्चा इनकी पृष्ठभूमि से वाकिफ है। जो इन लोगों ने इस देश के साथ छः साल की सरकार में किया है, वो इस देश को इतना बड़ा दुख और दर्द दिया है कि नरेंद्र मोदी बार बार झूठ बोल रहा है। ये कह रहा है मैंने किसान के लिए या ये कर दिया, किसान के लिए वो कर दिया। पहले अपनी पिछली झूठ को साबित करे। ये पंद्रह लाख नहीं आए, सौ स्मार्ट सिटी नहीं बनी, बुलेट ट्रेन नहीं चली, इंडिया में स्किल इंडिया नहीं बना, मेक इंडिया नहीं बना। उसके बावजूद भी ये तीन परिवारों को जो सत्तर साल से कांग्रेस एक नारा देती आई कि गरीबी हटाएंगे, आज इसने गरीबी की डेफिनेशन बदल दी। जी ए से गौतम अडानी, आर आई से रिलायंस इंडस्ट्रीज और बी से बाबा रामदेव। इसके लिए गरीब तीन लोग मिले हैं पूरे हिंदुस्तान में, अडानी, अंबानी और रामदेव। ये पूरा का पूरा देश इस दिल्ली में बैठे दुर्योधन ने आंख और कानों में मोम डाल करके देश बेचने का काम किया है और ये किसान इसका हर बात का जवाब देगा। और दिल्ली में बैठी सरकार इस किसान की और इससे ज़्यादा परीक्षा ना ले।
इसकी जो आज ये संतुलन और अपने सिस्टम से किसान बैठा है, इनकी परीक्षा ना ले। जिस दिन ये परीक्षा पूरी होगी, दिल्ली में 24 घंटे के अंदर इस किसान की का राज होगा और दिल्ली के गद्दी पर किसान होगा। और दुर्भाग्य रहा है मेरे देश के किसान का, जिन लोगों ने जातियों की वोट दी, अगर एक दिन भी हिंदुस्तान के लोग किसान बन के वोट देते तो आज ऐसे अन्यायी राजा हमारे सर पर नहीं बैठता और इस देश में किसान का राज होता।
एक्चुअल कंक्लूजन ये है कि
बहुत बहुत धन्यवाद। एक साथ हो रहा है हमारे, वो भी अभी एक बार कुछ बात बताना चाहते हैं, बताएं।
एक एक कंक्लूजन ये है कि हमारी लड़ाई इन डंडे वालों के साथ नहीं है कतई भी। ये तो हमारे बच्चे हैं, हमारे पाले हुए से, हमारे खून के हैं, चाहे वो बॉर्डर पर हों चाहे कहीं भी हों, ये बच्चे हैं हमारे, हमारे पाले हुए हैं। हमारी एक्चुअल लड़ाई है सिर्फ कलम के साथ, और कलम किन के हाथों में है? अनपढ़ मूर्ख, जिनकी डिग्री एक भी सच्ची नहीं है, झूठी डिग्री लेके बैठे हैं। वही जो हम दो हमारे दो, बस उन्हीं के साथ हमारी लड़ाई है। और ये हमने अपना हक लेके रहेंगे, हर हालत में लेके रहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। जैसा कि किसानों ने बताया कि ये अपना हक लेकर रहेंगे और तब तक आंदोलन जारी रहेगा।